Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो मैथ्स का चैप्टर है जिसका नाम है RATIO PROPORTION, और आज हम करने जा रहे हैं उसका पार्ट टू। जिन बच्चों ने RATIO PROPORTION का पार्ट वन नहीं लगाया उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि पहले आप, अ, पार्ट वन को अटेंड कीजिए, ठीक है। अगर आप उस पार्ट को अटेंड नहीं करेंगे तो आज मैं जो भी पढ़ाऊँगा सब आपके ऊपर से निकल जाएगा, आपको कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो इस पार्ट को शुरू करने से पहले उस पार्ट को अटेंड ज़रूर कीजिए।
शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। उसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे उनके डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर। जिन बच्चों ने पिछला टॉपिक लगाया था, RATIO PROPORTION का पार्ट वन अटेंड किया था, उनको बच्चों के लिए ये क्वेश्चन है। आप इसे फटाफट से अपनी कॉपीज पर सॉल्व कीजिए और मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, if A is to B is to C is equals to two by three is to three by four is to five by eight, then find the non fractional ratio between A, B and C. अगर आपको याद हो, जिन बच्चों ने पिछला टॉप, पिछला जो फर्स्ट पार्ट है वो लगाया है उनको याद हो, तो हमने फर्स्ट पार्ट एंड किया था दो क्वांटिटीज़ के बीच में फ्रैक्शनल रेशियो को हम कैसे नॉन फ्रैक्शन, फ्रैक्शनल रेशियोज में कन्वर्ट करते हैं ये सीख के। आज जो है तीन क्वांटिटीज़ के बीच में जो है हम नॉन फ्रैक्शनल रेशियोज में कन्वर्ट करेंगे फ्रैक्शनल रेशियोज को, ठीक है। फ्रैक्शनल रेशियोज को कन्वर्ट किया जाएगा नॉन फ्रैक्शनल रेशियोज में तीन क्वांटिटीज़ के बीच में। तो इसको करने के लिए जो ट्रिक है हम उसे कहते हैं हाइड मेथड। ट्रिक ये है कि जिस, जिस जैसे फॉर एग्जांपल ए को हमने वैल्यू असाइन की है टू बाई थ्री यूनिट्स की, तो अगर हमें ए की रेशियो, ए की जो नॉन फ्रैक्शनल वैल्यू निकालनी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ए का एलसीएम, एलसीएम नहीं सॉरी, ए का न्यूमिनेटर जो कि ये रहा टू, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे बाकी दो यानी बी और सी के डिनोमिनेटर से। वैसे ही अगर हमें बी का निकालना है, अ, नॉन फ्रैक्शनल वैल्यू, तो बी की न्यूमिनेटर को हम ए और सी के डिनोमिनेटर से, अ, मल्टीप्लाई करेंगे। सिमिलरली सी का केस होगा। तो चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। आपने देखा कि ए का न्यूमिनेटर है टू, बी का डिनोमिनेटर है फोर, सी का डिनोमिनेटर है ए एट। तो ए के लिए हम टू फोर एट को मल्टीप्लाई कर देंगे। वैसे ही बी के केस में बी के न्यू, अ, न्यूमिनेटर थ्री को ए के डिनोमिनेटर थ्री और सी के डिनोमिनेटर एट से मल्टीप्लाई करेंगे। सिमिलरली सी के केस में फाइव फोर थ्री आएगा। इन तीनों को देखोगे आप कि जो इसमें इवन इवन तीनों इक्वेशंस में इवन इवन नंबर है, तो हम क्या करेंगे उसको पहले ही टू से हम काट देंगे। तो टू से नहीं, इसमें फोर से कटेगा। देखिए अब ये क्वेश्चन आपको कैसे सॉल्व करना है। टू फोर एट आ गया हमारे पास ए के लिए, थ्री थ्री एट आ गया हमारे पास बी के लिए, फाइव फोर थ्री आ गया हमारे पास सी के लिए। तो आप देख रहे हो कि तीनों में जो है फोर एक ऐसा नंबर है जिसे हम रिमूव कर सकते हैं ताकि हमारी जो मल्टीप्लिकेशन है थोड़ी छोटी हो जाए। तो ए में से हमने फोर रिमूव कर दिया, बी में से एट क्या होता है, फोर इंटू टू होता है, तो बी में से हमने फोर रिमूव किया, एट रिमूव किया, तो उसकी जगह हमने टू लिखते हैं क्योंकि फोर टू ज़ा एट होते हैं। वैसे ही सी में से हमने फोर रिमूव कर दिया, ठीक है। बेसिकली हम, हमने तीनों में से फोर कॉमन लिया और उनको आपस में काट दिया, ठीक है। अब हमारे पास बचा टू इंटू एट, ए की वैल्यू होगी sixteen, three into three into two eighteen, five into three fifteen, तो ए और बी और सी की रेशियोज आ गई sixty, sixteen into eighteen into fifteen. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा क्वेश्चन डिमांड कर रहा है कि ए बी सी की हमें रेशियो बतानी है जब ए बाई थ्री होगा बी बाई फोर के इक्वल और बी बाई फोर होगा सी बाई फाइव के इक्वल, यानी ये तीनों आपस में भी इक्वल होंगे। अब आप देख रहे हैं पिछले क्वेश्चन में जो था वो A ratio B ratio C था, इस क्वेश्चन में इक्वेशन, इस क्वेश्चन में इक्वल किया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, बहुत ईजी है ये क्वेश्चन, आपको बस एक चीज़ याद रखनी है, जब इक्वल्स टू लिखा होता है तीन क्वांटिटीज़ के बीच में और उनका डिनोमिनेटर हमें दिया होता है, तो वही डिनोमिनेटर उनकी रेशियो होती है। यानी ए की हम, ए को हम वैल्यू असाइन कर देंगे थ्री की, बी को हम वैल्यू असाइन कर देंगे फोर की, सी को वैल्यू हम असाइन कर देंगे फाइव की। तो यही आ जाएगा A is to B is to C, हमारे पास आ गया three is to four is to five, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन आ गया, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, वैसा ही है जैसा हमने पिछला क्वेश्चन किया, इक्वल वाला ही है, पर इसमें क्या है कि टू बाई थ्री दिया, थ्री बाई फोर दिया, फाइव बाई एट दिया। इसमें नॉर्मली ए के नीचे थ्री, सिर्फ थ्री होता तो, तो तब तो सीधा सीधा ए की वैल्यू थ्री आ जाती, पर इधर ए के साथ टू भी मल्टीप्लाइड है। अब देखते हैं ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करना है। अब मैंने, आपने पिछले क्वेश्चन में देखा कि ए के नीचे जो डिनोमिनेटर था वही वही सीधा सीधा ए को हमने वैल्यू असाइन कर दी थी, ठीक है। तो क्या करते हैं हम इस क्वेश्चन में भी सेम करते हैं, टू बाई थ्री को हम ऐसे लिख सकते हैं, ए के नीचे थ्री बाई टू, जो ए के साथ टू है वो हम थ्री के नीचे ले आए, ऐसा कर सकते हैं। वैसे ही बी में जो थ्री, बी के साथ थ्री था वो हम फोर के नीचे ले आए, और जो सी के साथ फाइव था वो हम एट के नीचे ले आए। अब आपको पता है जब ऐसे, जो एग्जैक्ट क्वांटिटी के नीचे डिनोमिनेटर आ जाता है वो उसी की वैल्यू होती है। तो हमारे पास A is to B is to C जो है three by two is to four by three is to eight by five आ गया, बिल्कुल आ गया, क्योंकि वो क्वांटिटी के नीचे ही ये डिनोमिनेटर थे, यही वैल्यूज आ गई उनकी रेशियो में, ठीक है। अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हाइड मेथड जो मैंने आपको सबसे पहले क्वेश्चन में बताया। ए का सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे कि अच्छा हाँ, ए का सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, ए का एलसीएम लेंगे थ्री, बी का ले एलसीएम नहीं सॉरी न्यूमिनेटर, ए का न्यूमिनेटर लेंगे थ्री, बी का डिनोमिनेटर लेंगे थ्री और सी का डिनोमिनेटर लेंगे five, three into three into five forty five. वैसे ही बी का आया फोर्टी और वैसे ही सी का आया फोर्टी एट, तो हमारे पास A ratio B ratio C आ गई forty five is to forty is to forty eight. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अभी आगे नॉन फ्रैक्शनल इक्वेशन को, इक्वेशन को रेशियो में कन्वर्ट करना, ठीक है। नॉन फ्रैक्शन अभी तक हमने जो पढ़ा उस, उसमें भी इक्वल्स टू आ रहा था, पर उसमें फ्रैक्शंस थी, ठीक है, जैसे two by three of A हो गया या ए बाई थ्री हो गया, ऐसी फ्रैक्शंस थी। ये नॉन फ्रैक्शनल है। Four A equals to three B है, ये तो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। Four A equals to three B है, ए के नीचे हम बी को ले जाएंगे, थ्री के नीचे हम फोर को ले जाएंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई जो करते हैं वैसे ही हमने इनको डिनोमिनेटर में ले आए तो ए इज टू बी हमारे पास आ गया थ्री इज टू फोर, बिल्कुल ईजी था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
If four equals to seven B equals to five C then what is A is to B is to C. पिछले क्वेश्चन में तो दो ही इक्वेशन थी, हम बी को ए के नीचे ले आए और थ्री को फोर के नीचे ले आए और उसके सामने वाली वैल्यूज उन्हीं की रेशियोज बन गई, पर इस क्वेश्चन में तो तीन आ रहे हैं, है ना। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। हमने सबसे पहले अपना सोल्यूशन लिखा A is to B is to C हमें फाइनल चाहिए। अब इस क्वेश्चन में भी हाइड मेथड ही लगेगा, ठीक है, इस क्वेश्चन में भी हाइड मेथड ही लगेगा। अब इस क्वेश्चन में आपको डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर की टेंशन नहीं लेनी, क्यों? क्योंकि इसमें तो नॉन फ्रैक्शनल वैल्यू है। तो सीधी सी बात है, हम ए को निकाल, अगर जब हमने ए को निकालना है ना तो हम ए को हाइड कर देंगे, इसी को कहते हैं हाइड मेथड। ए को हाइड किया और बी और सी की जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो हमने मल्टीप्लाई कर दी, तो ए के लिए वैल्यू आ गई seven into five which is thirty five. वैसे ही बी के लिए निकालना है तो हमने सेवन बी को हाइड कर दिया, फोर इंटू फाइव आ गया ट्वेंटी। सी के लिए फाइव सी को हाइड कर दिया, सेवन इंटू फोर आ गया ट्वेंटी एट, तो A ratio B ratio C आ गया thirty five is to twenty is to twenty eight. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी तक हमने सिर्फ रेशियो पे काम किया, अब आपको ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जिसमें आपको रेशियो को एक एग्जैक्ट वैल्यू से कंपेयर करके एक आंसर लाना होगा जो कि होगा एग्जैक्ट फॉर्म में। हर बार आंसर तो रेशियो और परसेंटेज की फॉर्म में नहीं ना हो सकता। तो इन किस नंबर, किस रेशियो को जो हमने वैल्यू असाइन की हुई है, किसको एग्जैक्ट वैल्यू से कंपेयर करना है, कैसे पता चलेगा, वही चीज़ मैं आपको इस पार्ट में सिखाऊंगा। पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है रेशियो है ए इज टू बी की fifteen is to nine, if value of A is sixty what is value of B. मैंने आपको बताया था जब भी हमें रेशियो मिलती है और हमें रेशियो में ही या परसेंटेज में ही आंसर निकालना होता है तो जो हमें रेशियो दी हुई है हम उसी को वैल्यू असाइन कर देते हैं। जैसे ए इज टू बी है फिफ्टीन इज टू नाइन, तो हम असाइन कर देंगे ए की वैल्यू है फिफ्टीन यूनिट, बी की वैल्यू है नाइन यूनिट, ठीक है। अब पर इस क्वेश्चन में हमें एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है बी की, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, क्वेश्चन वैसे ही वैसे वैसे ही शुरू होगा। ए को हमने 15 यूनिट्स मान लिया, बी को हमने 9 यूनिट्स मान लिया। अब हमने ए की एक रेशियो वाली वैल्यू एज्यूम की है जो कि है 15 यूनिट्स, पर क्वेश्चन में हमें ए की एक एग्जैक्ट वैल्यू भी दी गई है जो कि है 60। तो क्या करेंगे, हम 15 यूनिट को 60 से कंपेयर कर देंगे। अगर क्वेश्चन में बी की एग्जैक्ट वैल्यू दी होती तो हम 9 यूनिट को उससे कंपेयर करते, पर क्वेश्चन में ए की एग्जैक्ट वैल्यू दी है इसलिए हमने 60 को उससे कंपेयर कर लिया। अब आपको पता चल गया ना कि जो हमने वैल्यू असाइन की है उसको किस नंबर से कंपेयर करना है, किसकी असाइन वैल्यू को किससे कंपेयर करना है, यही है वो चीज़, ठीक है। 15 को 60 से कंपेयर किया, 15 यूनिट्स की वैल्यू है 60, 1 यूनिट की वैल्यू आ गई 4। तो हमें बी की एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए, बी की एग्जैक्ट वैल्यू, बी की रेशियो वाली वैल्यू क्या है 9 यूनिट्स, तो एग्जैक्ट वैल्यू के लिए हम 9 यूनिट्स से 4 को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 36। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ए और बी के बीच फिफ्टीन इज टू नाइन की रेशियो है। अब इन्होंने कहा A is thirty greater than B, ये जो 30 है ये एग्जैक्ट वैल्यू है। हम क्वेश्चन एजम्पशन पे ही शुरू करेंगे, फिर एंड में जो भी क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हम कंपेयर कर लेंगे एग्जैक्ट वैल्यू को। हमने ए को लिया 15 ही यूनिट्स, बी को लिया हमने 9 यूनिट्स। अब उन्होंने कहा है कि ए जो है बी से बड़ा है, दिख रहा है रेशियो में? हाँ दिख रहा है, क्योंकि ए 15 है बी 9 है, तो ए डेफिनेटली बड़ा है। अब ए कितना बड़ा है ए थर्टी बड़ा है जो कि क्वेश्चन की डिमांड है, और रेशियोज में कितना बड़ा आ रहा है, रेशियोज में आ रहा है हमारा फिफ्टीन माइनस नाइन, यानी कि सिक्स यूनिट बड़ा आ रहा है। रेशियो में हमारे पास सिक्स यूनिट और इक्वेशन में जो क्वेश्चन ने डिमांड किया है वो है थर्टी, थर्टी, तो सिक्स यूनिट को हम थर्टी से कंपेयर करेंगे, वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी फाइव। अब उन्होंने पूछा what is value of A, तो fifteen into five is seventy five, seventy five is the value of A. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ पे दिए ratio A is to B is two is to three and B is to C is equal to six is to nine. If value of A is sixty then B is how much less than C. तो ये रहा इसका solution. A is to B is to C को हमने लिया four is to six is to nine. ये कैसे आया मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। अब हमारे पास है कि वैल्यू ऑफ ए जो रेशियो में दी गई है वो है फोर यूनिट, ये सामने रहा आपके, और एग्जैक्ट वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में दी गई है ए की वो है सिक्सटी यूनिट। तो हम क्या करेंगे, फोर यूनिट को सिक्सटी से कंपेयर कर देंगे, सिक्सटी एग्जैक्ट वैल्यू है तो वन यूनिट की वैल्यू आ गई फिफ्टीन, ठीक है। अब उन्होंने कहा है कि बी जो है सी से कितना छोटा है, रेशियो में देख सकते हैं हमें छोटा दिख रहा है, बी छः है सी नौ है, तो एक यूनिट की वैल्यू है पंद्रह, सी माइनस बी करके पास आया हमारे पास आया थ्री यूनिट्स। तो अगर एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है तो फिफ्टीन को हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा बी जो है फोर्टी फाइव लेस है सी से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। If x ratio y is equals to four ratio five then ये इक्वेशन दी गई है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है क्या होगी। इक्वेशन भी हमें रेशियो में ही दी गई है तो हम एजम्पशन पे ही काम कर सकते हैं। जब एजम्पशन पे ही काम करना है तो हम क्या करेंगे, x को हम फोर मान लेंगे, y को हम फाइव मान लेंगे और वही वैल्यू हम पुट कर देंगे। पहली इक्वेशन में डालेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसा आएगा, three into four plus four into five, four जो है x की वैल्यू है, फाइव जो है y की वैल्यू है। नेक्स्ट इक्वेशन में डालेंगे तो कुछ ऐसा आएगा, five into four, three, three into five. तो इन दोनों को हम देखेंगे तो पहली इक्वेशन का जो टोटल सम आया वो आया थर्टी टू, दूसरी इक्वेशन का जो टोटल सम आया वो आया थर्टी फाइव। तो हमारे पास इस इक्वेशन की जो क्वेश्चन में पूछा हुआ है उसका आंसर क्या आ गया, thirty two is to thirty five. अब यह है नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे ही क्वेश्चन जैसे अभी तक मैंने आपको चीज़ें पढ़ाई बिल्कुल वैसा ही है, बस स्टेटमेंट की फॉर्म में है। क्वेश्चन कह रहा है कि लेबर की रिडक्शन हुई है एक फैक्ट्री में, सपोज कर लो पहले पंद्रह यूनिट थे अब ग्यारह यूनिट हो गए हैं, ठीक है। अब जो हर लेबरर है, यानी कि जो पंद्रह, जैसे फॉर एग्जांपल पहले पंद्रह थे अब ग्यारह थे, तो पहले पंद्रह वालों की जो इधर कहा है कि वेज इंक्रीज हुई है हर लेबर की, तो सपोज करते हैं पहले हर लेबर को बाईस रुपये मिल रहे थे पर घंटे के, तो अब कितने मिलेंगे हर लेबरर को, पच्चीस रुपये मिलेंगे पर घंटे के। उन्होंने बताया कि परसेंटेज डिक्रीज कितनी हुई है टोटल वेज में, टोटल वेज में हमने बताना है लेबरर्स की, ठीक है, पर हर बंदे का नहीं बताना क्योंकि हर बंदे की तो ऑब्वियसली इंक्रीज हो रही है। टोटल वेज में, टोटल वेज जो फैक्ट्री फॉर एग्जांपल कुछ अमाउंट दे रही है ना अपने लेबर्स को काम कर, लेबरर्स को काम करने के लिए, वो टोटल वेज कितनी थी पहले, वो टोटल वेज कितनी है अब, और उसमें कितना रिडक्शन हुआ है, हमें उस पर काम करना है। तो देखते हैं इसका सोल्यूशन।
हमने क्या किया, पुराने लेबर को, लेबर फोर्स को 15 यूनिट्स मान लिया, तो न्यू लेबर फोर्स हमारे पास आ गई 11 यूनिट। क्वेश्चन से ही लिया हमने, रेशियो से ही वैल्यू पुट ली है हमने, ठीक है। अब पर जो पुरानी जो वेज थी पर पर्सन उसको हमने 22 यूनिट्स माना, और जो न्यू वेज आ गई पर पर्स-, पर पर्सन हम उसको हमने 25 यूनिट माना। अब हमें पता है टोटल वेज क्या होगी। टोटल वेज क्या होगी बेसिकली, जो एक बंदे को सैलरी मिल रही है मल्टीप्लाइड बाय जितने नंबर ऑफ बंदे हैं, ठीक है, यही होती है टोटल वेज। फॉर एग्जांपल मेरी कंपनी में एक बंदे को मैं 10 रुपये दे रहा हूँ और मेरी कंपनी में टोटल 10 बंदे हैं, तो टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा, यानी एक बंदे की, एक बंदे की सैलरी और टोटल कितने बंदे हैं उनको मल्टीप्लाई करेंगे तो उनकी सबकी वैल्यू टोटल वेज आ जाएगा कि मतलब 100 रुपये आ गए टोटल वेज। वही चीज़ है, एक बंदे की wage multiplied by total number of person. तो ओल्ड वेज क्या हो गई, old number of, old labour force यानी 15 और ओल्ड वेज पर पर्सन यानी 22। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ओल्ड ओल्ड वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे 330 यूनिट्स आया, न्यू न्यू वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे 275 यूनिट्स आया। क्वेश्चन पूछ रहा है कि कितना परसेंटेज डिक्रीज है, ये तो आपको सामने ही दिख रहा है कि डिक्रीज है क्योंकि पुरानी 330 है, नई 275 है। तो डिक्रीज कितने का हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है 55 यूनिट का। इसी को परसेंटेज में डालेंगे तो 55 डिवाइडेड बाय 330 जो कि ओल्ड वेज थी टोटल मल्टीप्लाइड बाय 100, 50 बाय 3 हमारे पास आ गया इसका आंसर। अब हम रेशियोज पे काम करेंगे, अभी तक वैसे उसी पे ही काम कर रहे थे। तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि ए इज टू बी है one is to two, if thirty is added to both of them, यानी कि ए में भी 30 ऐड हो रहा है, बी में भी 30 ऐड हो रहा है, तो उनकी रेशियो बन जाएगी three is to four. What is the new value of A? आप एक चीज़ नोटिस करो, ए और बी में एक सेम नंबर ऐड हो रहा है, है ना। तो हम देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे करना है। ए और बी लिखा हमने, वैसे ही वन इज टू टू आ गया A B, one three is to four आ गया नया वाला ए बी 30 ऐड होने के बाद। अब आप देखते हैं ए ए वाली वैल्यू को कंपेयर करते हैं, पहले थी 1, अब है 3, कितने यूनिट्स इंक्रीज हुए हैं, 2 यूनिट्स इंक्रीज हुए हैं। वैसे बी वाली देखते हैं, पहले थी 2, अब है 4, कितने यूनिट इंक्रीज हुए हैं, 2 यूनिट इंक्रीज हुए हैं। तो देख रहे हो दोनों के कॉमन यूनिट इंक्रीज हुए हैं और दोनों में जो नंबर ऐड हुआ वो भी कॉमन था जो कि 30 है। तो 2 यूनिट को जो है हम कंपेयर कर लेंगे 30 से, तो 1 यूनिट की वैल्यू 15 आ गई। उन्होंने पूछा what is new value of A, तो ए की न्यू वाली रेशियो क्या थी, ए की न्यू वाली रेशियो थी 3, तो 15 को हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा new value of A 45। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। पहले क्वेश्चन का तो आ गया 45, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया A is to B one is to two है, 10 सब्ट्रैक्ट किया दोनों से, यानी कि सेम अमाउंट दोनों से सब्ट्रैक्ट हो रहा है। न्यू रेशियो बन जाएगी हमारे पास two is to five. What is the original value of A? चलो इसका सोल्यूशन देखते हैं। वैसे ही जैसे पिछला क्वेश्चन स्टार्ट किया था हमने, वन इज टू टू लिखा, ए इज टू बी की पुरानी वैल्यू और ए इज टू बी की न्यू वैल्यू है टू इज टू फाइव, दस सब्ट्रैक्ट करने के बाद अब कंपेयर करते हैं इनके, इनको इंडिविजुअली। ए की पुरानी वैल्यू है 1, नई वैल्यू है 2, कितने यूनिट का इंक्रीज हो रहा है, 1 यूनिट का। बी की पुरानी वैल्यू है 2, न्यू वैल्यू है 5, कितने यूनिट का इंक्रीज हो रहा है, 3 यूनिट का।
ये तो गड़बड़ होगी, एक जगह एक यूनिट का इंक्रीज हो रहा है, दूसरी जगह थ्री यूनिट का इंक्रीज हो रहा है, और क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जबकि दोनों में से सेम चीज़ सब्ट्रैक्ट होनी चाहिए, ठीक है। तो इस पंगे को कैसे सॉल्व करेंगे हम? जब भी दो नम-, दो वैल्यूज़ हैं, जो इंडिविजुअल वैल्यूज़ में जो फ़र्क आ रहा है वो अलग अलग आ रहा है और हमें क्वेश्चन हमारा डिमांड कर रहा है कि सेम होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इन रेशियोज़ को लेंगे और आपस में पहले तो इनका गैप निकाल लेंगे। जैसे टू माइनस वन कितना आ गया वन, फाइव माइनस टू आ गया थ्री, ठीक है। अब ये जो गैप निकला है इनको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी नीचे वाले का गैप हम ऊपर वाली रेशियो के साथ मल्टीप्लाई करें करें और ऊपर वाले का गैप हम नीचे वाली रेशियो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये सब करने के बाद क्या होगा, जब हम ऊपर वाली रेशियो को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे हमारी न्यू रेशियो आ जाएगी थ्री इज टू सिक्स। वैसे ही नीचे वाली रेशियो को हम वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वो एज इट इज ही रहेगी। अब हमारे पास न्यू रेशियोज आ गई हैं, तो अब हमें क्या करना है, पुरानी रेशियो को भूल जाना है। अब हमें न्यू रेशियो पे ही काम करना है, हमने मानना ही नहीं है कि हमारे पास ऐसी कोई पुरानी रेशियो थी, अब हमारे पास जो भी है ये न्यू रेशियो है। फर्दर आपने देखा कि अब, अब जो है थ्री से टू में वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, सिक्स से फाइव में वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो यानी अब हमारा क्वेश्चन सही डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन कह रहा था वो भी तो यही कह रहा था कि टेन सब्ट्रैक्ट होगा, यानी कि एक सेम नंबर सब्ट्रैक्ट होगा। अब थ्री इज टू टू और सिक्स इज टू फाइव, सिक्स और फाइव में आप देख रहे हैं कि वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, यानी हमारा क्वेश्चन सही डायरेक्शन में जा रहा है, और वन की वैल्यू आ जाएगी थर्टी। उन्होंने पूछी है ओरिजिनल वैल्यू ऑफ ए। अब मैंने आपको कहा था पुरानी वाली रेशियो को हम भूल जाएंगे, तो ओरिजिनल वैल्यू ए की क्या हो जाएगी इस बार, थ्री यूनिट हो जाएगी, ठीक है, पुरानी वाली नहीं रहेगी, वन वाली नहीं रहेगी, इस बार हो जाएगी थ्री, क्योंकि पुरानी वैल्यू हम भूल चुके हैं, ठीक है। तो थ्री को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ए की ओरिजिनल वैल्यू हो जाएगी थर्टी। सेम क्वेश्चन है, बस स्टेटमेंट की फॉर्म में है। Income of two person are in the ratio three is to two and expenditure are in the ratio five is to three. If each person save thousand, then what is income of first person? ठीक है, हमें, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था इनकम, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रिलेशन पूरा एक्सप्लेन करके बताया था आपको कैसे याद रखना है, ठीक है। तो उसी से हम बनाएंगे कि इनकम से अगर हम एक्सपेंडिचर माइनस करते हैं तो हमारे पास सेविंग आ जाएगी। हमारी कितनी तनख्वाह है उसमें से हम कितना खर्चा कर देते हैं, तो जो हमारे पास पैसा बचता है उसको हम सेविंग ही तो कहते हैं, है ना। तो अब काम करते हैं इस, अ, क्वेश्चन पे। उन्होंने कहा इनकम थी थ्री इज टू टू, एक्सपेंडिचर किया बंदे ने भाई फाइव इज टू थ्री, और दोनों बंदे सेम अमाउंट सेव कर रहे हैं थाउजेंड। तो पहली बात तो ये होगी कि हमें इन दोनों के बीच में जो इंडिविजुअल बंदे के बीच में जो गैप आ रहा है वो सेम होना चाहिए। तो क्या वो सेम आ रहा है? थ्री से फाइव के बीच में आ रहा है टू का गैप, टू से थ्री के बीच में आ रहा है वन का गैप, तो ये बिल्कुल सेम नहीं आ रहा। अब क्या करेंगे, हम इन रेशियोज को आपस में माइनस कर देंगे। थ्री को टू से माइनस किया वन आया, फाइव को थ्री से माइनस किया टू आया। अब जो नीचे जो टू दिख रहा है वो हम ऊपर वाली इक्वेशन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर का वन नीचे वाली इक्वेशन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। हमारे पास न्यू रेशियोज आ जाएंगी Six is to four, five is to three, ठीक है, ये आ गई हमारे पास न्यू रेशियोज। अब इनका गैप चेक करते हैं। सिक्स है इनकम, फाइव है एक्सपेंडिचर, एक का गैप आ रहा है, फोर है इनकम, थ्री है एक्सपेंडिचर, एक का गैप आ रहा है, गैप हो गया भाई हमारा सेम। अब ये गैप क्या है, एक्सपेंडिचर, इनकम, तीसरी चीज़ क्या बची, सेविंग बची, तो ये गैप क्या है, सेविंग है। हमारे पास वन यूनिट की वैल्यू आ गई थाउजेंड रुपीज़, जो कि क्वेश्चन में दी थी। अब इन्होंने पूछा इनकम ऑफ फर्स्ट पर्सन, मैंने आपको बताया था जब एक बार हम न्यू रेशियोज ले आते हैं तो हम पुरानी रेशियो को भूल जाएंगे। तो फर्स्ट पर्सन की इनकम क्या होगी, छः यूनिट्स होगी, तीन यूनिट्स नहीं होगी, छः यूनिट्स होगी, याद रखना। इस पॉइंट में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो छः को जब हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट पर्सन की इनकम आ जाएगी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। इसी के साथ हमारा आज का सेशन ख़त्म होता है। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.